बिना घी, बिना मावा आज हम बनाएँगे मज़ेदार मिठाई की रेसिपी। कोई भी फेस्टिवल हो या जब भी आपका मीठा खाने को मन करे, घर की रखी हुई कुछ सामानों से झटपट हम ये मिठाई को बना सकते हैं। और ये जो मिठाई है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब है। इस मिठाई को बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक कप दूध ले रही हूँ। जो दूध है 200 ml मैं इसको कढ़ाई में डाल के उबाल आने दूँगी। जैसे दूध में अच्छे से उबाल आएगा तब तक हम इसे पकाएँगे। यहाँ पर हमें फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम पे रख के पकाना है। तो जैसे उबाल आएगा तब हम इसमें डालेंगे चीनी। मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आप मीठा कितना खाते हैं उस हिसाब से मीठा को डालें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ dry coconut powder. Dry coconut powder इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे आप ज़रूर डालें। अगर ड्राई कोकोनट नहीं है तो आपके पास अगर फ्रेश कोकोनट है तो उसे आप थोड़ा सा ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें एक कप सूजी ऐड कर रही हूँ। सूजी यहाँ पर 25 ग्राम है। सूजी को ऐड करके हम कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करते रहेंगे। अभी हमारा जो गैस का फ्लेम है बिल्कुल लो में रहेगा। लो में रख के हम इसे मिक्स करते रहेंगे। ये जो मिठाई है ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। फ्लेवर इससे बहुत अच्छा आएगा और मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमें कंटिन्यू चलाते हुए ही मिक्स करते रहना है, क्योंकि सूजी को हमने भुना नहीं है, सूजी हमने कच्चा डाला है और इसे हम लो फ्लेम में तब तक पकाएँगे जब तक कढ़ाई से छोड़ने ना लगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बहुत अच्छे से जो सूजी है दूध के साथ में पका लिया है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर चार चम्मच। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो यहाँ पर आप थोड़ा सा काजू जो है उसको पाउडर बना के काजू भी डाल सकते हैं। इससे जो हमारा मिठाई बनेगी वो बहुत अच्छा मावा जैसा खाने में लगेगा। आपको समझ में नहीं आएगा कि ये बिना मावा का हमने मिठाई बनाया है। तो हम मिल्क पाउडर को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे यहाँ पर फ्रेश मलाई। मलाई डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं है डालना। मेरे पास है इसीलिए मैं अभी डाल रही हूँ। अगर आपके पास है तो आप डालें, वरना ना डालें। तो मलाई डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कढ़ाई से छोड़ने ना लगे। और इसमें से बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहना चाहिए। गुठली तो बनेगा ही नहीं क्योंकि ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो आप इसे इस तरीके से कंटिन्यू चला और इस मिठाई को आप जब भी कोई मेहमान घर में आ जाए तो जल्दी जल्दी करके बना के उन्हें भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कढ़ाई से बिल्कुल मिठाई जो है वो छोड़ने लगा है। थोड़ी देर और हम इसे पकाएँगे इसी तरीके से गैस के फ्लेम को लो में रखते हुए।
तो अभी आप देख सकते हैं जो हमारा मिठाई है वो बन चुका है। हम इसे दो हिस्से में बांट लेंगे, एक हिस्सा साइड में रख देंगे और एक हिस्सा में मैं यहाँ पर फूड कलर मिक्स करूँगी। तो मैं यहाँ पर ग्रीन फूड कलर मिक्स कर रही हूँ। एक पिंच जितना मैंने ग्रीन फूड कलर डाला है, आप चाहे तो कोई भी दूसरा कलर इसमें ऐड कर सकते हैं। और अगर आप कलर ऐड नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप इसे एक ही कलर में रहने दीजिए। तो यहाँ पर देखें, मैंने इसको ग्रीन कलर को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है मावा के साथ में। अब हम इसे एक फॉइल पेपर में रख देंगे और थोड़ा सा ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसे हाथों से थोड़ा फैलाएँगे और फिर इसे हम बेलन से बेल देंगे। बेलन से इस तरह से बेलेंगे और एक रोटी जैसा या फिर आपको कोई राउंड शेप नहीं करना है, बस ऐसे हमें इसे थोड़ा पतला करके बेलना है। अब हम इसके ऊपर ग्रीन वाला जो मावा है इसको भी हम रखेंगे और इसे भी हम बेलेंगे। सेम तरीके से हम दोनों को एक साथ में बेल लेंगे। तो यहाँ पर बहुत पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। अब हम फॉयल पेपर को इस तरीके से रोल, साथ में रोल करते रहेंगे इस सूजी के मावा को। तो इस तरीके से हम इसे रोल करेंगे। देखिए बहुत अच्छे से रोल हो जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा गर्म है, आप थोड़ा ठंडा करके भी इसे ऐसा कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने बहुत अच्छे से रोल कर लिया है। अब हम अच्छी तरीके से इसको साइड से भी फोल्ड कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। यहाँ पर अगर आप सेट करना चाहते हैं तो इसे हम फ्रिज में मैं रखूँगी यहाँ आधा घंटे एक घंटे के लिए, ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। तो बस इस तरीके से मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद तो हमारा ये जो मिठाई है ये देख सकते हैं कितना सुंदर बनकर तैयार हो गया है। मैं इसे आपको कट करके दिखाऊंगी। देखिए बिल्कुल मावा जैसा है। सबसे पहले इसको हम एक दूसरा प्लेट में रख लेंगे और जो यहाँ पर साइड से, दोनों साइड से हम निकाल देंगे, साइड में रख देंगे। अब हम इसका हम अपने साइज़, अपने हिसाब से पीस करके काट लेंगे। आप कितना पीस मोटा पतला अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मज़ेदार मिठाई की रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद फ्रेंड्स।